जिस तरह का ट्रैफिक है, उसमें रोजाना कार ड्राइव करना किसी मुसीबत से कम नहीं होता। यही वजह है कि लोग छोटी गाड़ियों को चलाना पसंद करते हैं। एंट्री लेवल कारें भारतीय बाजार में सबसे ज्यादा पसंद की जाती है। कम दाम, बेहतर माइलेज और सस्ते मेंटेनेंस के चलते ज्यादातर लोग ऐसी कारें खरीदते हैं। यही वजह है कि इंडियन मार्केट में कई सस्ती कारें मौजूद है। अगर आप कम दाम वाली कार खरीदने की प्लानिंग कर रहे हैं तो आज की इस वीडियो में हम दिखाने वाले हैं सिर्फ दो से पांच लाख रुपए में आने वाली दो electric कार और दो पेट्रोल डीजल कारें। इन कारों की कीमत जानकर चौंक जाओगे, तो देर न करते हुए शुरुआत करते हैं। Datsun Redi-Go car. Datsun India भारतीय बाजार में अपनी एंट्री लेवल हैचबैक कार रेडिगो को पेश किया है। ये इस समय बाजार में मौजूद सबसे सस्ती कार है। ये कुल छह वेरिएंट्स और दो पेट्रोल इंजन ऑप्शन के साथ अवेलेबल है। इसके एक वेरिएंट में कंपनी ने 0.8 लीटर की क्षमता का पेट्रोल इंजन यूज किया है, जो कि 54 पीएस की पावर और 72 एनएम का टॉर्क जनरेट करता है। वहीं दूसरे वेरिएंट में कंपनी ने 1 लीटर की क्षमता का इंजन दिया है, जो कि 69 पीएस की पावर और 91 एनएम का टॉर्क जनरेट करता है। सामान्य तौर पर यह कार 20 से 22 किलोमीटर प्रति लीटर तक का माइलेज देती है। इसकी कीमत दो लाख तिरासी हजार रूपए से लेकर चार लाख सत्तर हजार रूपए के बीच है। इस इंजन के साथ कंपनी ने five speed manual gearbox दिया है। रेडिगो कार की लंबाई तीन हजार चार सौ उनतीस एम एम, चौड़ाई पंद्रह सौ साठ एम एम और ऊंचाई पंद्रह सौ इकतालीस एम एम है। कार के फीचर्स की बात करें तो इसमें 8 इंच का स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम दिया गया है, जिसके साथ कनेक्ट करने के लिए एप्पल कार प्ले और एंड्रॉइड ऑटो प्ले का प्रीमियम फीचर मिलता है। इसके अलावा कैमरे के साथ rear parking sensor, digital tachometer, front seat पर dual airbag, ABS, EBD, speed और अलार्म जैसे फीचर्स दिए गए हैं। कार की माइलेज को लेकर कंपनी का दावा है कि कार एक लीटर पेट्रोल पर 22 किलोमीटर तक का माइलेज देती है। Furink electric car. चीन जियांगसू की स्टार्टअप कंपनी फुरिंग ने अपनी फोर व्हील Quadricycle को पेश किया है। ये आकार में बेहद ही छोटा electric vehicle है। खास बात यह है कि यूरोपियन मार्केट में इस व्हीकल की काफी डिमांड है। 2020 में भारतीय मार्केट में रिनोट ने अपनी ट्विजी कार को पेश किया था। फुरिंग electric कार भी रिनोट ट्विजी की कॉपी ही है। डिजाइन के मामले में बेहद ही आकर्षक कार है। और बात करें सीटिंग कैपेसिटी की तो इस व्हीकल में दो लोग आसानी से बैठ सकते हैं। पार्किंग में यह कार मामूली सी जगह लेती है। ऐसे में यह कार ट्रैफिक की समस्या से निपटने में काफी हद तक कारगर है। इस कार में काफी बड़ा बूट स्पेस दिया गया है, जिसमें आप अपना सामान रख सकते हैं। पावर की बात करें तो इस ईवी में लेड एसिड बैटरी दी गई है। इसकी अधिकतम रफ्तार 50 के एम पी एच है। इसके अलावा इस कार में फोर के डब्ल्यू की इलेक्ट्रिक मोटर दी गई है। इसके अलावा कार में 60 वोल्ट 120 एच की लेड एसिड बैटरी दी गई है, जिसे एक बार फुल चार्ज करके 100 किलोमीटर तक नॉन स्टॉप राइड ले सकते हो। इसकी बैटरी को फुल चार्ज करने में 6 से 8 घंटे का समय लगता है। इस कार में काफी स्टाइलिश डोर्स दिए हैं, जो कार के लुक को काफी एनहांस करते हैं। इस कार के फ्रंट में एलईडी हेडलाइट, टर्न सिग्नल और रियर में एलईडी टेललाइट्स दी गई है। डायमेंशन की बात करें तो इस कार की लेंथ तेईस सौ पचास एम एम, विड्थ चौदह सौ पचास एम एम और हाइट पंद्रह सौ पचास एम एम है। इसके साथ ही इस कार का मिनिमम ग्राउंड क्लियरेंस 160 एम एम और पंद्रह सौ सत्तर एम एम व्हील बेस दिया गया है। ब्रेकिंग सिस्टम की बात करें तो इस कार के चारों टायर में डिस्क ब्रेक दिया गया है। कीमत की बात करें तो इस कार को तीन लाख छियालीस हजार रुपए में खरीद सकते हो।
Maruti Suzuki Celerio. Maruti Suzuki की हैचबैक सिलेरियो का नया वर्जन जल्द ही लॉन्च हो सकता है। नई 2021 Maruti Suzuki Celerio का इंजन पहले से दमदार हो सकता है। इंजन के साथ साथ इसके इंटीरियर और एक्सटीरियर में भी कई बदलाव देखने को मिल सकते हैं। इस नए मॉडल में दो इंजन ऑप्शन मिल सकते हैं, जिसमें पहला one litre three cylinder petrol engine होगा, जो 68 बीएचपी का पावर जनरेट करता है। दूसरा engine 1.2 litre four cylinder petrol engine होगा, जो 83 बीएचपी का पावर जनरेट करेगा। नई 2021 Celerio five speed manual gearbox के साथ आएगी, जिसमें एएमटी गियरबॉक्स का ऑप्शन भी दिया गया है। 2021 Maruti Suzuki Celerio में पुराने प्लेटफॉर्म को हटा दिया गया है। इसमें नए हार्टेक प्लेटफॉर्म आर्किटेक्चर का इस्तेमाल किया जा रहा है। कंपनी इस प्लेटफॉर्म को पहले से ही अपने कई नए मॉडल की कारों में इस्तेमाल कर रही है। नई 2021 Maruti Suzuki Celerio को वाईएनसी कोड नेम दिया गया है। इसके साथ ही कार के डैशबोर्ड, स्टीयरिंग व्हील और सेंट्रल कंसोल को भी अपडेट किया जा रहा है। New Celerio automatic climate control और स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल जैसे शानदार फीचर के साथ आएगी। साथ ही इसमें डुअल फ्रंट एयरबैग प्रोटेक्शन और सीट बेल्ट रिमाइंडर स्टैंडर्ड भी देखने को मिल सकता है। इसके साथ ही एंटी ब्रेक ब्रेकिंग सिस्टम के साथ electronic brake force distribution, rear parking sensors और रिवर्स कैमरा जैसे फीचर्स भी मिलेंगे। जहां तक कीमत की बात करें तो 2021 सिलेरियो की एक शोरूम कीमत चार लाख इकतालीस हजार रुपए से लेकर पांच लाख अड़सठ हजार रुपए तक है, लेकिन नए इंजन, नए फीचर्स के चलते इसके दाम बढ़ना तय है। Sinotech electric car. चीन की स्टार्टअप कंपनी सिनोटेक ने एक धमाकेदार Quadricycle लॉन्च की है। ये आकार में बेहद ही छोटा electric vehicle है। भारतीय कार बाजार में यह कार अभी तक लॉन्च नहीं हो पाई है, लेकिन यूरोप में इसे खासा पसंद किया जा रहा है। डिजाइन के मामले में ये बेहद ही आकर्षक कार है और बात करें सीटिंग कैपेसिटी की तो इस व्हीकल में दो लोग आसानी से बैठ सकते हैं। पार्किंग में यह कार मामूली सी जगह लेती है। ऐसे में यह कार ट्रैफिक की समस्या से निपटने में काफी हद तक कारगर है। इस कार में काफी बड़ा बूट स्पेस दिया गया है, जिसमें आप अपना सामान रख सकते हैं। Sinotech कार की लेंथ 2350 mm, विड्थ 1450 mm, हाइट 1550 mm और इसका व्हील बेस 1570 mm दिया गया है। इस कार के मिनिमम ग्राउंड क्लियरेंस 160 mm है। ये कार दिखने में छोटी भले ही लगती हो, पर इसे सेफ्टी के लिहाज से काफी मजबूत बनाया गया है। इस कार में एयरबैग और सीट बेल्ट जैसे बेसिक सिक्योरिटी फीचर्स मौजूद है। सिनोटेक की electric car कई तरह की न्यू टेक्नोलॉजी से लेस है। पावर और स्पेसिफिकेशन की बात करें तो इस कार में 4 केडब्ल्यू की इलेक्ट्रिक मोटर दी गई है। Sinotech electric car को 55 किलोमीटर पर हर की टॉप स्पीड से दौड़ा सकते हो। इसके अलावा कार में 60 वोल्ट 120 एएच की बैटरी दी गई है, जिसे एक बार फुल चार्ज करके 120 किलोमीटर तक नॉन स्टॉप राइड ले सकते हो। फीचर्स की बात करें तो इस कार में heater system, MP3 radio, rear view camera, intelligent remote, AC और इलेक्ट्रिक विंडो जैसे फीचर्स दिए गए हैं। भारत जैसे देश में जहां लोग प्रदूषण की इतनी मार झेल रहे हैं, इस कार की काफी जरूरत है। अब देखना यह है कि इस कार को कंपनी भारत में कब लाती है। गाइस, यूरोप में तो इस कार ने काफी तहलका मचाया हुआ है। आशा करते हैं कि ऐसी कारें भारतीय मार्केट में भी लॉन्च हो। तो दोस्तों ये थी top four petrol and electric कारें। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए और अभी तक आपने हमारी चैनल Tech Expert को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए। Take care, bye.